नमस्कार, बीसीएन न्यूज की स्पेशल रिपोर्ट में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज जानेंगे हम राष्ट्रीय श्रमिक शिक्षा बोर्ड के कार्य के बारे में। जी हाँ, राष्ट्रीय श्रमिक शिक्षा एवं विकास बोर्ड भारत के संगठित एवं असंगठित श्रमिकों के लिए कार्य करती है, जिसमें शिक्षा का प्रचार प्रसार हो, यही नहीं स्वास्थ्य संबंधित भी जनजागृति श्रमिकों में की जा रही है। राष्ट्रीय श्रमिक शिक्षा एवं विकास बोर्ड भारत के संगठित एवं असंगठित श्रमिकों के लिए कार्य करती है, जिसमें शिक्षा का प्रचार प्रसार हो, यही नहीं स्वास्थ्य संबंधित भी जनजागृति श्रमिकों में की जा रही है। राष्ट्रीय श्रमिक बोर्ड का यही उद्देश्य है कि श्रमिकों के जीवनमान को सुधारा जा सके।
हाँ। राष्ट्रीय श्रमिक शिक्षा एवं विकास बोर्ड द्वारा जो है कार्य किए जाते हैं। अभी फ़िलहाल कोरोना के दौरान भी जन जागृति का कार्य जो है ग्रामीण इलाकों में किया गया है, क्या बताओगे?
देखिए, राष्ट्रीय श्रमिक शिक्षा एवं विकास बोर्ड जो है ये हमारे भारत में जितने भी श्रमिक हैं, चाहे वो संगठित क्षेत्र में हो, असंगठित क्षेत्र में हो, शहरों में रहते हो या गाँव में रहते हो, सभी श्रमिकों के बीच हम शिक्षा का प्रचार प्रसार करते हैं। अब जैसे आपने गाँव की बात की तो पिछले एक डेढ़ साल में जब से लॉकडाउन और ये पेंडेमिक की समस्या चल रही है तो हमारे लिए एक बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई थी, क्योंकि लॉकडाउन के कारण हम जो फिज़िकली जो ट्रेनिंग देते हैं लोगों को इकट्ठा करके गांव-गांव जाकर, वो हमारे लिए संभव नहीं था जब लॉकडाउन का पीरियड चल रहा था। पर जैसे ही जब भी बीच-बीच में लॉकडाउन बंद होता है, हमारे जितने भी हमारे 50 क्षेत्रीय निर्देशक हैं पूरे देश में फैले हुए हैं और वहाँ पर हमारे शिक्षा अधिकारी होते हैं जो कि जा कर के श्रमिकों में शिक्षा का प्रचार प्रसार करते हैं। तो जब भी हमको बीच-बीच में समय मिलता है, हम जितने अधिक से अधिक प्रशिक्षण के कार्यक्रम हो सकते हैं वो करते हैं। इस बीच हम संगठित क्षेत्र में जब लॉकडाउन रहता है या कुछ रेस्ट्रिक्शंस रहते हैं लोगों की आवाजाही पे, तो हम वर्चुअली ट्रेनिंग के प्रोग्राम भी हमारे यहाँ चलते हैं, जो कि संगठित क्षेत्र में बहुत उनके लिए भी एक नई चीज़ है, क्योंकि कभी वर्चुअल ट्रेनिंग पहले हुई नहीं है। पर हमारे लोगों के लिए भी नई चीज़ थी, पर हमने बहुत जल्दी उसको अपनाया और काफ़ी अधिक संख्या में हमने शिक्षण कार्यक्रम जो हैं वो वर्चुअली भी किए हैं और गांव-गांव में जा कर के फिज़िकली भी हमारे शिक्षा अधिकारियों ने कार्यक्रम किए हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि हमने कई नई चीज़ें इस बीच तुरंत हमने शुरू की। पहले से तो आप सभी को पता है, किसी को पता नहीं था कि इस तरह का समय आ जाएगा, तो कोई योजना पहले से बनी हुई नहीं थी। लेकिन जैसे ही हमने देखा कि ऐसा समय आ गया है, हमने अपने प्रशिक्षण कार्यक्रमों में भी बन बदलाव किया। जैसे कि हम जो माइग्रेंट लेबर है, उसके लिए हमने कार्यक्रम शुरू किए, उनके लिए पैम्फलेट बनाई, बुकलेट बनाया, उनके कार्यक्रम किए। आपके कोविड से संबंधित जो प्रशिक्षण कार्यक्रम है वो किए। वैक्सीन हेजिटेंसी जिसको कहते हैं, जो लोगों में एक डर या कुछ संकोच है वैक्सीन लेने के लिए, आप लोगों ने देखा होगा, आप लोग तो दिखाते ही हैं अपने टीवी में कि लोग वैक्सीन से बचने के लिए कोई नदी में कूद रहा है, कोई भाग रहा है। तो हमने हमारे जो प्रशिक्षण कार्यक्रम है उनमें हम वैक्सीन के बारे में जितनी भी लोगों के मन में अफवाहें हैं या गलत भावनाएं हैं उनको दूर करते हैं और उनको प्रोत्साहित करते हैं कि आप अधिक से अधिक संख्या में टीकाकरण कराएं ताकि आपके और आपके परिवार की सुरक्षा हो सके। ये हमारे कार्यक्रम चल रहे हैं, माइग्रेंट लेबर्स के लिए कर रहे हैं। और साथ ही क्योंकि हम पूरे देश में करते हैं इसलिए हम जो भी नया कार्यक्रम भी लाते हैं या पैम्फलेट वगैरह बनाते हैं उसको हम विभिन्न भाषाओं में बनाते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ हिंदी और अंग्रेजी में है, हमारे मराठी, तेलुगु, तमिल, बांग्ला, ओडिया सभी भाषाओं में जितने अधिक हो सकता है हम वो करते हैं। तो ये हम पिछले एक साल से डेढ़ साल से ये हम नया हमारे यहाँ कार्यक्रम शुरू हुआ है। और उन्नीस सौ दो हज़ार बीस में तो हम अक्टूबर के बाद ही कार्यक्रम शुरू कर पाए, क्योंकि उसके पहले तो संभव नहीं था। किंतु हमारे शिक्षा अधिकारियों और हमारे विभाग के कर्मचारियों और अधिकारियों के सहयोग और उनके परिश्रम से हमने पिछले के पिछले वर्ष के कंपैरिजन में ज़्यादा प्रोग्राम किए। सिर्फ छः महीने का हमें समय मिला, लेकिन उसमें हमने अधिक कार्यक्रम किए और अपने आप को और बाकी भी सा, सारे कार्यक्रम हमारे साथ साथ चलते रहे। तो ये एक बहुत बड़ा कहना चाहिए उपलब्धि है हमारे बोर्ड की कि हम ऐसे समय में, जब इतनी बड़े संकट के समय में भी हमारे अधिकारियों ने अच्छा कार्य किया और हमने अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की। और भविष्य के लिए भी हमारी नई-नई योजनाएं तैयार हो रही हैं जो समय-समय पर हम जिनको लेके आते रहेंगे, जिससे और अधिक लोगों तक हम पहुंच सकें। क्योंकि हमारा उद्देश्य ये है कि भारत के जो करोड़ों श्रमिक हैं, चाहे वो सुदूर गांव में रहते हों, शहरों में रहते हों, वो संगठित हों, असंगठित हों, कोई भी कार्य करते हों, उन सब तक हम भारत सरकार की जो विभिन्न योजनाएं हैं जो उनकी भलाई के लिए आती हैं, उनके बारे में उनको ही पता नहीं होता है। तो वो हमारे हमारा एक दायित्व है कि हम जा कर के उनको बताएं। साथ ही हम उनके पारिवारिक और सामाजिक जीवन के बारे में भी उनको बहुत कुछ समझाते हैं। हम स्वच्छता, जैसे प्रधानमंत्री स्वच्छता पर इतना जोर दे रहे हैं, तो हमारे शिक्षा अधिकारी अपने प्रशिक्षण कार्यक्रम में स्वच्छता के बारे में बताते हैं, हम शराबबंदी के बारे में बताते हैं, हम उसके दुष्परिणामों के बारे में बताते हैं। महिलाओं के लिए हमारे विशेष कार्यक्रम होते हैं, जैसे जिसमें महिलाओं की जागृति, उनके प्रति जो समाज की भावनाएं हैं उनको कैसे ठीक करना है, कैसे महिलाओं को आगे बढ़ाना है, उनको प्रोत्साहित करना है कि आप आगे आइए, ये भी हम कार्यक्रम करते हैं, हम बाल मजदूरों के लिए कार्यक्रम करते हैं, जो आज भी, आज पचहत्तर वर्ष होने को आए हमारे देश को आज़ाद हुए, लेकिन ये हमारा दुर्भाग्य कि आज भी बाल मजदूर हैं, जबकि सरकार के नियम हैं, बहुत कड़े कानून हैं बाल मजदूरों के खिलाफ, किंतु लोगों को पता नहीं होता है। और वो छोटे छोटे बच्चे, आप लोगों ने भी देखा होगा कई जगह काम करते हैं, तो हम उन बच्चों के लिए भी, उन बच्चों को भी सिखाते हैं, उनके माँ बाप को सिखाते हैं, और जो लोग उनको लगाते हैं अपने यहाँ काम पे उनको भी सिखाते हैं। तो इस तरीके से हम जो भी देश के कानून है उनके बारे में भी जानकारी देते हैं। अभी जैसे नए जो श्रमिक कानून बन रहे हैं, लेबर कोड जिसको कहते हैं, उनके बारे में भी हमारे सभी शिक्षा अधिकारियों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। जोन वाइज हम धीरे धीरे हमारे तीन चार जोन में प्रशिक्षण हो चुका है, बच्चे का भी हम प्रशिक्षण करके उसके बारे में अधिक से अधिक सभी, क्योंकि वो नए कानून आ रहे हैं, अभी तो लोगों को पुराने कानूनों के बारे में पूरी जानकारी नहीं है। मिनिमम वेजेस जैसे कि आप जानते हैं, जो भी आदमी जो भी श्रमिक कार्य करता है उसके लिए सरकार मिनिमम वेज तय करती है कि उसको दिहाड़ी कितना पैसा मिलना चाहिए, लेकिन वो उसको मिलता नहीं है। ठेकेदार उसको जितना पैसा दे देता है वो बेचारा चुपचाप ले लेता है। एक तो उसको जानकारी नहीं होती कि उसको कितना मिलना चाहिए, दूसरा उसका एक्सप्लॉयटेशन होता है। तो हमारे प्रशिक्षण कार्यक्रमों के द्वारा हम इस तरह की जितनी भी कुरीतियाँ हैं इनको दूर करने का कार्यक्रम करते हैं। माइग्रेंट लेबर इस समय एक बहुत ही ज्वलंत विषय है। सुप्रीम कोर्ट भी मॉनिटर कर रहा है उसको कि भाई लोग आ, उनका बेचारों का जरा सा कोई अफवाह फैल जाती है कि लॉकडाउन हो रहा है, काम बंद हो रहा है, बेचारे फिर अपने गांव की ओर भागते हैं वापस, फिर उनको वापस शहरों में आना है। तो उनके लिए हमारे ये पैम्फलेट और बुकलेट और ये सब हम बना रहे हैं ताकि उनको हम बता सकें कि ऐसा नहीं है। और भारत सरकार ने योजनाएं उनके लिए की हैं कि ताकि उनको कोई अन्न देने की योजना है, कहीं पैसा देने की योजना है, विभिन्न योजनाएं प्रधानमंत्री ने बनाई हैं, उनके बारे में हम उनको जानकारी देते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कोविड से संबंधित हम सारी जानकारियाँ देते हैं और ये सब हम करते हैं जो भी सरकार के कोविड को लेके प्रिकॉशन को लेकर जो भी नियम हैं उनका पालन करते हुए कि मास्क सब पहने, एक सुरक्षित दूरी बनाएं, हाथ धोएं, स्वच्छता रखें, ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम लोग ये सारा कार्यक्रम करते हैं। तो हमारा जो बोर्ड है ये तिरसठ वर्ष से उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना हुई थी। आप लोगों ने इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का नाम सुना होगा, जो यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र की एक संस्था है, उसके रिकमेंडेशंस पे और उसके बेसिस पर ये विभाग बनाया गया। हम उनके साथ मिलके भी, आईएलओ के साथ भी हमारे कई टीबी, एड्स, चाइल्ड लेबर इनको लेकर के प्रोग्राम चलते हैं, वो भी हम करते हैं। अभी हम और आगे हमारे प्लान है कि हम डिस्टेंस एजुकेशन की जो संस्थाएं उनके साथ जुड़ कर के कार्य करें और से अधिक से अधिक जो है हम शिक्षा ये प्रौद्योगिकी का उपयोग करें, आईटी का जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, ताकि हम जैसे एजुकेशन कैंप्स वगैरह हम सोच रहे हैं, जो इकट्ठे लोगों को इकट्ठा करना मुश्किल हो जाता है एक जगह, तो वो करेंगे, वर्चुअल प्रोग्राम करेंगे। कहीं कहीं अभी हम लोगों ने एक पायलट बेसिस पे शुरू किया है कि अगर लॉकडाउन है और हमारा शिक्षा अधिकारी जाकर प्रशिक्षण नहीं दे सकता तो वो ऑडियो वीडियो लिंक हमारे रूरल वॉलंटियर्स होते हैं गांव में, जो गांव के लोगों को इकट्ठा करते हैं हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए, तो हम रूरल वॉलंटियर को वो ऑडियो वीडियो लिंक भेज देंगे। वो जाकर के फर्दर, आज हर एक के पास स्मार्ट, ऑलमोस्ट हर एक के पास स्मार्टफोन होता है, गांव-गांव में इंटरनेट पहुंच गया है, टीवी के स्क्रीन है, पंचायत भवन में होते हैं या कहीं पे भी होते हैं, तो वहाँ जा कर के वो हमारी ऑडियो वीडियो लिंक दिखा सकता है। ये एक नए, ये सब नई चीज़ें हम लोग समय के अनु, अनुसार हमारा विभाग अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। साथ ही जो श्रमिक हमारे प्रशिक्षण कार्यक्रम में आते हैं उनको उस दिन की उनकी दिहाड़ी का नुकसान होता है, क्योंकि कोई भी आदमी अगर जो दो सौ, तो इसलिए हम भारत सरकार ने योजना बनाई कि जो भी हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड करते हैं उनको हम ढाई सौ रुपये प्रतिदिन उनको हम पैसा भी देते हैं, जो कि पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट है, ई पेमेंट होता है, जो भारत सरकार का डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र है, डीबीटी, उसके सीधे उनके सबकी लिस्ट रहती है, उनके बैंक अकाउंट नंबर रहते हैं, आधार नंबर रहते हैं, लिंक्ड हैं सबके अकाउंट आधार से, हम सीधे उनके अकाउंट में पेमेंट करते हैं, कोई फिजिकल ट्रांजैक्शन नहीं होता, इसलिए वहाँ कोई गड़बड़ी की कोई गुंजाइश नहीं है। साथ ही अब हमने एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया, जिससे कि जितने भी हमारे देश भर में कार्यक्रम होते हैं वो जैसे ही हमारा शिक्षा अधिकारी कार्यक्रम करके आता है वो मोबाइल ऐप पे अपलोड कर देता है कि उसने क्या कार्यक्रम किया, कितने लोगों को किया, डीबीटी हुआ, क्या हुआ, तो वो हमारे पास एक जानकारी है। आज की, आज के समय में आज हमारे पास पिछले चार पाँच सालों की पूरी जानकारी हमारी जो वेबसाइट है उस पर उपलब्ध है कि कौन-कौन से कार्यक्रम हुए, कितने कार्यक्रम हुए, कितने लोगों ने अटेंड किया, क्या किया। तो ये भले ही आज हमारा जो विभाग है ये तकरीबन तिरसठ वर्ष पुराना है, किंतु हमने समय के हिसाब से अपने आप को बदला है। जब विभाग बना था तो ट्रेड यूनियन मूवमेंट को बढ़ावा देने के लिए एक संगठित क्षेत्र के लिए बना था, किंतु बाद में हमको असंगठित क्षेत्र, ग्रामीण इलाकों की भी जिम्मेदारी सौंपी गई, हमने वो भी किया। हमारे सेंटर धीरे धीरे बढ़े, आज पूरे देश में पचास हमारे रीजनल सेंटर हैं। एक हमारा एपेक्स ट्रेनिंग जो प्रमुख प्रशिक्षण संस्थान है मुंबई में, कुर्ला में, Indian Institute of Workers Education, वहाँ हमारी अपनी बिल्डिंग है, सब कुछ है, वहाँ पर रेजिडेंशियल प्रोग्राम है, वहाँ हॉस्टल है, सब कुछ है। वहाँ हम अपने लोगों को भी ट्रेनिंग देते हैं और श्रमिकों को भी ट्रेनिंग देते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं और आज़ादी के पचहत्तर वर्ष जो हो रहे हैं, अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, तो हम ये चाहते हैं कि जो देश के श्रमिक हैं उनका योगदान देश में अधिक से अधिक हो, वो एक अच्छे नागरिक बने, अच्छे समाज की स्थापना करें, अपने परिवार में अच्छी से रहें, अपने परिवार में महिला एवं बच्चों को का पालन पोषण ठीक से करें, उनको आगे बढ़ाएं और उनके अधिकार और कर्तव्य दोनों की जानकारी उनको दें। ये हमारे बोर्ड का दायित्व है और हम ये चाहेंगे कि ये अमृत महोत्सव के दौरान हम अधिक से अधिक लोगों को तक ये जानकारी पहुँचा सकें नई नई टेक्निक का उपयोग करते हुए।
तो आज के स्पेशल रिपोर्ट में वक्त चला है यही रुकने का। देखते रहिए BCN news. नमस्कार।
Studio.